अहिंसा सत्यम क्रोधस त्यागः शांतिरपैशुनम दया भूतेष्व लोलुप्त्वम मार्दवम ह्रीर चापलम। नमस्कार मित्रों। मित्रों, ये जो श्लोक है भगवद गीता के सोलहवें अध्याय का दूसरा श्लोक है, जिसे हम आज गहराई से समझेंगे। तो आइए सबसे पहले इसके अर्थ को समझते हैं। तो जो श्लोक है वो कहता है, अहिंसा सत्यम क्रोधस, अर्थात अहिंसा सत्य क्रोध न करना, त्यागः शांतिरपैशुनम, अर्थात त्याग शांति दूसरों में दोष न देखना, दया भूतेष्व लोलुप्त्वम, अर्थात दया में होना लोभ का न होना, मार्दवम ह्रीर अचापलम, अर्थात नम्रता शीतलता स्थिरता। तो यहाँ श्री कृष्ण उल्लेख करते हैं कि अहिंसा सत्य क्रोध न करना, त्याग शांति दूसरों में दोष न देखना, दया लोभ का न होना, नम्रता शीलता और स्थिरता, ये ऐसे देवीय गुण हैं जो कि उन जीवों में पाए जाते पाए जाते हैं जिन्होंने कि अपने उच्च स्वभाव की ओर प्रगति कर ली है। तो आइए एक एक करके समझते हैं कि कैसे ये जो गुण होते हैं ये हमें प्रभु की ओर ले जाते हैं। तो सबसे पहले इस श्लोक में श्री कृष्ण ने अहिंसा का वर्णन किया। अब अहिंसा को प्रायः लोग नॉन वायलेंस अर्थात बल का प्रयोग ना करना ऐसे कुछ समझ लेते हैं कि जो अहिंसा करने वाला व्यक्ति होता है वो बल का किसी पे प्रयोग ही नहीं करता, वो बिल्कुल भी किसी को किसी पे जो है कोई भी शक्ति का अपना उपयोग नहीं करता। किंतु ये वास्तव में अहिंसा का उचित अर्थ नहीं है। अहिंसा का उचित अर्थ है कि दूसरों को हानि ना पहुंचाना। तो अहिंसा और नॉन वायलेंस में यहाँ पर हम अंतर देख सकते हैं कि नॉन वायलेंस यानी कि आप बिल्कुल भी आप किसी पे बल का प्रयोग ही नहीं करेंगे, जबकि अहिंसा का अर्थ होता है कि किस दूसरे को हानि ना पहुंचाना। कई बार दूसरे के बचाव के लिए भी उस पर बल का उपयोग करना पड़ता है, तो वह भी अहिंसा है। तो ईश्वर जो है वो वास्तव में नॉन वायलेंट नहीं है। आवश्यकता पड़ने पर ईश्वर जो है वह बल का प्रयोग करते हैं, किंतु वो ऐसा करते हैं दूसरों के भले के लिए। वो ऐसा इसलिए नहीं करते क्योंकि उनको अपनी शक्ति दूसरों पर थोपनी है, वह दूसरों के कल्याण के लिए जो है बल का प्रयोग करते हैं। तो इसी प्रकार जो ईश्वर की ओर अग्रसर व्यक्ति है वह भी दूसरों को हानि नहीं पहुंचाना चाहता, किंतु यदि दूसरों को हानि ना पहुंचाने के लिए उसे बल का प्रयोग करना पड़े तो वह बल का प्रयोग करता है। तो ये अहिंसा के विषय में हमें समझना चाहिए और इस प्रकार से यहाँ पे श्री कृष्ण कह रहे हैं कि अहिंसा जो होता है वह दैवीय गुणों में है। फिर आगे श्री कृष्ण ने बताया सत्य। तो अब देखिए, ईश्वर जो है वह तो परम सत्य है, और यदि किसी को भी ईश्वर को जानना है तो उसे सत्य से प्रेम करना ही होगा, क्योंकि ईश्वर तो परम सत्य है। तो जो व्यक्ति ईश्वर को जानना चाहता है वह ना तो दूसरों से सत्य कहेगा, ना ही वह स्वयं से सत्य कहेगा। और आप यहाँ पे समझिए कि दूसरों से सत्य कहना, असत्य कहना जो है वह तो पाप है ही, किंतु स्वयं से असत्य कहना जो होता है वह उससे भी बड़ा पाप है। तो यहाँ पर सत्य का अर्थ है कि न केवल दूसरों को को सत्य कहना, किंतु स्वयं से भी सत्य कहना, अर्थात स्वयं को ठीक प्रकार से समझना और स्वयं को बिल्कुल गहरे से जानना कि मैं क्या हूँ, मैं क्या चाहता हूँ, बिल्कुल अपने को कहते हैं ना जैसे कि ईमानदारी से अपने आप को समझना, तो उस प्रकार से समझना वह भी वास्तव में सत्य है। तो ईश्वर को जानने के लिए संपूर्ण सत्य के साथ में जुड़ना होता है, तो सत्य प्रेमी तो होना ही पड़ेगा जो ईश्वर को जानना चाहता है। फिर आगे श्री कृष्ण ने कहा कि क्रोध का ना करना। तो अब देखिए, जो भीतर से असंतुष्ट होता है वह ही वास्तव में क्रोधी होता है, क्योंकि वह कुछ चाहता है और वो नहीं हो रहा है, इसलिए उसके मन में क्रोध उत्पन्न हो रहा है। अब जिसने ईश्वर को जान लिया वह वह तो ऐसा है जिसने कि सब कुछ प्राप्त कर लिया, तो अब वह सब कुछ प्राप्त कर लिया तो वह तृप्त हो जाता है। तो ऐसा जो व्यक्ति होगा जो कि तृप्त है, उसमें क्रोध उत्पन्न ही नहीं होगा। तो इसीलिए यदि आप भीतर से क्रोध को अनुभव करते हैं तो इसका अर्थ है कि अभी ईश्वर की ओर आपकी जो यात्रा है वह संपूर्ण नहीं हुई है, अभी उसमें और आपको प्रगति करनी है। तो जो व्यक्ति ईश्वर की ओर अग्रसर होता जाता है, आप देखेंगे कि उसमें क्रोध जो होता है धीरे धीरे क्षीण होता चला जाएगा, क्योंकि क्योंकि वह स्वयं ही तृप्त होता चला जाएगा। फिर आगे श्री कृष्ण ने बोला त्याग। तो जिसने ईश्वर प्राप्ति के मधुर अमृत का स्वाद चखा है वह अन्य सभी विषयों को व्यर्थ ही पाता है। तो ऐसा व्यक्ति जो होता है वह सब कुछ त्याग ही देता है ईश्वर को प्राप्त करने के लिए। क्यों? क्योंकि वह जानता है कि बाकी सब कुछ तो बेकार ही है, इसका तो मुझे कोई लाभ ही नहीं है, मुझे तो केवल ईश्वर में रुचि है। तो जो व्यक्ति ईश्वर की ओर प्रगति कर रहा है उसमें अपने आप ही त्याग उत्पन्न होने लगता है। वह यही सोचता है कि बाकी सब कुछ व्यर्थ है, यदि कुछ भी ऐसा है जो कि मेरे मन की शांति को भंग कर रहा है तो उसे त्याग दो, क्योंकि वह मेरे किसी काम का नहीं है। तो ईश्वर की ही प्राप्ति जो है केवल वह ही मेरे काम की है, तो इसलिए उसमें त्याग उत्पन्न हो जाता है अपने आप ही। फिर आगे श्री कृष्ण ने कहा शांति। तो जैसे कि हम क्रोध के विषय में भी समझे थे कि जिसने ईश्वर को जान लिया उसने सब कुछ जान लिया। अब उसने जब सब कुछ जान लिया तो वह किसी भी विषय भोग की ओर अब आसक्त नहीं होगा, वह किसी भी विषय भोग को भोगने की उसमें कामना उत्पन्न नहीं होगी, नहीं उसे उसकी आवश्यकता अनुभव होगी कि मैं किसी विषय भोग को भोगूं। क्यों? क्योंकि सब कुछ पा लिया। तो ऐसा व्यक्ति जो होगा वह शांत हो जाएगा, स्वयं में शांत हो जाएगा, उसको अब और कुछ नहीं चाहिए। फिर आगे श्री कृष्ण ने बोला दूसरों में दोष न ढूंढना। तो देखिए, ईश्वर को जानने वाला जो व्यक्ति होता है वह सभी प्राणियों में सभी प्राणियों में ईश्वर को देखता है और सभी को दिव्यता की अभिव्यक्ति के रूप में वह स्वीकार कर लेता है। तो ऐसा मनोभाव जिसका होगा वह कभी भी दूसरों में दोष नहीं ढूंढेगा। वह यही सोचेगा कि अच्छा ये भी ईश्वर की एक अभिव्यक्ति है, इसके द्वारा भी ईश्वर अपनी लीला कर रहे हैं, तो अब मैं इसमें क्या दोष ढूंढूँ, सब कुछ ठीक ही है। तो दूसरों में दोष ना ढूंढना जो है वह भी एक ऐसा गुण है जो कि ईश्वर की ओर प्रगति करने वाले व्यक्ति में दिखाई देता है। फिर आगे श्री कृष्ण ने कहा दया। तो ईश्वर प्राप्ति से व्यक्ति के सभी दुख जो होते हैं वह दूर हो जाते हैं। तो इस प्रकार से वह जो होता है वह बिल्कुल कष्टों से मुक्त हो जाता है, किंतु अपने आसपास वह सभी को कष्ट में देखता है और ये भी पाता है कि अपनी अज्ञानता के कारण उन्होंने ये जो पीड़ा है वह स्वयं ही अपने लिए निर्मित की हुई है। तो इस प्रकार से जब वो देखता है तो उसके भीतर एक दया का भाव उत्पन्न होता ही है दूसरे जीवों के लिए कि अरे इन्होंने अपने लिए स्वयं ही अपनी समस्या खड़ी कर रखी है। तो इस प्रकार से दया का भाव जो होता है वह ईश्वर की ओर प्रगति करने वाले व्यक्ति में स्वयं ही उत्पन्न हो जाता है। फिर आगे श्री कृष्ण कहते हैं लोभ का ना होना। तो जिसने ईश्वर को पा लिया उसने सब कुछ पा लिया। जब उसने सब कुछ पा लिया तो वो किस बात का लोभ करेगा, उसको किसी बात का कोई लोभ ही नहीं होगा। तो इसलिए लोभ का ना होना भी ईश्वर की ओर प्रगति का लक्षण है। फिर श्री कृष्ण कहते हैं नम्रता। तो जब किसी व्यक्ति को ईश्वर बोध होता है तो उसे ये पता चलता है कि वो कितना बड़ा अज्ञानी है और कितना वह शक्तिहीन है। तो इस प्रकार से जब वह स्वयं को शक्तिहीन और अज्ञानी जानता है तो स्वयं ही नम्र हो जाता है। उसको लग जाता है कि भाई मैं तो कुछ हूँ ही नहीं। तो इस प्रकार से स्वयं ही नम्रता उसके भीतर आ जाती है। फिर आगे श्री कृष्ण ने बोला शीलता। तो शीलता भी नम्रता के रूप में ही है कि जब व्यक्ति को ये पता होता है कि मैं कितना शक्तिहीन हूँ, कितना आ, मैं अज्ञानी हूँ, तो फिर वो अपने अपने बर्थडे नहीं मारता। फिर वो ये नहीं बोलता कि देखो मैं यूँ, मैं वो, मैं ये कर लूँगा, मैं वो कर दूँगा, इस प्रकार से नहीं करता। तो शीलता आ जाती है उसके भीतर, तो वो शील हो जाता है। फिर अंत में इस श्लोक में अंत में श्री कृष्ण कहते हैं स्थिरता। तो जो व्यक्ति ईश्वर पर आश्रित हो जाता है वह ईश्वर की स्थिरता को ही प्राप्त कर लेता है। तो इसलिए स्थिरता जो है वह ईश्वर प्राप्ति का ही संकेत है कि ईश्वर जो है वो तो सर्वशक्तिमान है, सब कुछ उनके नियंत्रण में है। तो यदि कोई उनसे जुड़ा है तो स्थिर ही रहेगा, नहीं तो यदि आप ईश्वर में स्थित नहीं हो तो फिर तो संसार में जो भी कुछ उल्टा पुल्टा हो रहा है उसमें फंस जाओगे आप, तो अस्थिर हो जाओगे। तो इसलिए ईश्वर में आश्रित व्यक्ति जो होता है वह स्थिरता को प्राप्त करता है और स्थिरता ही वह फिर सामने झलकाने लगता है, तो उसमें से फिर हमें स्थिरता ही दिखने लगती है। तो ये सभी यहाँ पर गुण थे जो कि श्री कृष्ण ने बताया। आशा करता हूँ कि मैंने इस श्लोक को आपको अच्छे से समझा दिया होगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को हम यहीं पे समाप्त करते हैं। नमस्ते।